नमस्कार, आप सभी का against corruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के तहत यदि सूचना आयोग के आदेश के बावजूद भी लोक सूचना पदाधिकारी PIO पर कोई कार्रवाई नहीं की जाती है तो हम लोग क्या-क्या कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए अवश्य देखेंगे, जिससे हर बात की सच्चाई आप समझ सकें और अपने अधिकार का प्रयोग कर दोषी PIO पर नियमानुसार कार्रवाई करवा सकें तथा एफआईआर भी दर्ज करवा सकते हैं। चलिए देखें, यह बिहार राज्य सूचना आयोग का आदेश है, वाद संख्या यहाँ है, यह मेरा नाम है, बनाम में भी जो प्रतिपक्षीगण है वो हैं। इसके मुख्य बिंदु पर मैं आप लोगों को बात करने जा रहा हूँ कि इस वाद में क्या हुआ था। इसमें मैंने एक 2017 से संबंधित पुलिस रिपोर्ट की मांग की थी, सॉरी 2018 से संबंधित पुलिस रिपोर्ट की मांग की थी, लेकिन इन लोगों ने 2017 की रिपोर्ट मुझे दी थी। मैं आपको मुख्य बिंदु पर फोकस कर बता रहा हूँ। देखिए, यहाँ अपीलार्थी यह बताते हैं कि उन्हें जो जानकारी मांगनी थी वह 16/11/2008 को पुलिस उप महानिरीक्षक पूर्वी क्षेत्र भागलपुर से मिलकर जो उन्होंने आवेदन दिया था इत्यादि, इसकी पुलिस रिपोर्ट की प्रमाणित छाया प्रति वे चाहते हैं और उन्हें जो सूचनाएँ दी गई थी वे वर्ष 2017 की है। मैंने 16/11/2018 से संबंधित रिपोर्ट मांगी थी, लेकिन PIO ने 17 का रिपोर्ट भेज दिया था, एक वर्ष पूर्व का। अब इस पे कुछ बिंदु पर मैंने आपत्ति भी लगाई थी। ऐसी स्थिति में अपीलार्थी के दिनांक 28/8/2021 की आपत्ति पत्र को पुलिस अधीक्षक नवगछिया को प्रेषित किया जाए और लोक सूचना पदाधिकारी सह ओपी अध्यक्ष भवानीपुर बीहपुर भागलपुर तथा पुलिस अधीक्षक नवगछिया को आदेश दिया जाता है कि इस आपत्ति के आलोक में जो भी सही सूचना हो वह एक माह के अंदर उपलब्ध करा दें, अन्यथा अपीलार्थी इस संबंध में शिकायतवाद दायर कर सकते हैं। सूचनाओं को प्रदान करने में एक वर्ष पाँच माह से अधिक का विलंब भी परिलक्षित होता है। इस विलंब के लिए दोषी लोक सूचना पदाधिकारी के विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई किए जाने हेतु इसे पुलिस अधीक्षक नवगछिया के संज्ञान में लाया जाए। इस तरह के अधिकांश ऑर्डर अभी बिहार राज्य सूचना आयोग से दी जाती है कि विलंब के दोषी को प्रथम अपीलीय पदाधिकारी के संज्ञान में जा दिया जाए या उसके वरीय पदाधिकारी के संज्ञान में दिया जाए। इस तरह का ऑर्डर तो कई मैंने भी देखा है, मेरे साथ भी इस तरह का कई ऑर्डर हुआ है, लेकिन इसमें सूचना आयोग की भी कुछ मनमानी है। इन्हें खुद PIO पर कार्रवाई करनी चाहिए थी, लेकिन इन्होंने वरीय पदाधिकारी के संज्ञान में देने की बात की। अगर इस तरह का वीडियो सॉरी ऑर्डर आप लोगों को मिले तो आप लोग इस ऑर्डर के बाद क्या करना चाहिए, इसके बारे में मैं जानकारी आप लोगों को देना चाह रहा हूँ। तो इस तरह के ऑर्डर अधिकांश दिए जा रहे हैं बिहार राज्य सूचना आयोग से। तो इस ऑर्डर पर जिस भी पदाधिकारी के संज्ञान में देने की बात होती है, उन्हें फिर पुनः rti लगाकर अवश्य जानकारी लें तथा दोषी पर कार्रवाई करवाने का प्रयास करें तथा एफआईआर दर्ज करवाएं। तो यह है, देखिए, मैंने पुलिस अधीक्षक कार्यालय नवगछिया से पुनः इस संबंध में जानकारी मांगी। मैं जानकारी चाहता हूं कि बिहार राज्य सूचना आयोग के वाद संख्या एल ए छियालीस जीरो आठ अब्लिक दो हज़ार बीस के ज्ञापांक इकतालीस छियासी दिनांक सत्रह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से प्राप्त दिनांक बाईस दस इक्कीस के आदेश के बाद एक वर्ष पाँच माह के विलंब के लिए कौन-कौन दोषी हैं एवं दोषी के विरुद्ध क्या-क्या कार्रवाई की गई है। दूसरा, झूठी भ्रामक सूचना देने के आरोप में दोषी पर किस-किस धारा के अंतर्गत कार्रवाई होनी चाहिए। तीसरा, झूठी भ्रामक सूचना देने पर rti एक्ट की धारा सात आठ का उल्लंघन होने पर दोषी पर की एफआईआर दर्ज की प्रमाणित छाया प्रति दी जाए। जो भी कार्रवाई की है या नहीं की है, इससे फिर पुनः rti लगाकर आप जानकारी लें, जिससे दोषी पर कार्रवाई करवाई जा सके। तथा इस पर भी अगर सूचना नहीं दी जाती है तो प्रथम अपीलीय पदाधिकारी या जो भी वरीय पदाधिकारी के संज्ञान में देने की बात हुई थी, उसके खिलाफ भी आप सूचना आयोग जा सकते हैं। इस वीडियो को अवश्य लाइक करें तथा अधिक से अधिक शेयर करें तथा इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा आप rti के तहत अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ सके तथा अपना काम आसानी से करवा सकें। जय हिंद।